दोस्तों, अगर आप भी Arshdeep Singh और Avesh Khan को एक बेहतरीन गेंदबाज मानते हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। भारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कप 2022 का रोमांचक मुकाबला खेला जाने वाला है, जिससे पहले दोस्तों भारतीय टीम और पाकिस्तान टीम के बीच एक रोमांचक टी ट्वेंटी Warm-Up Match खेला गया, जहां अंत तक दोनों ही टीमों के बीच हमें कांटे की टक्कर देखने को मिली, जहां पाकिस्तान की टीम को जीत के लिए आखिरी के छह गेंदों में चाहिए थे अट्ठारह रन और गेंदबाजी कर रहे थे Arshdeep Singh. आखिर कैसे अपनी बेहतरीन गेंदबाजी से Arshdeep Singh ने तहलका मचा दिया। इस मुकाबले की पूरी हाईलाइट और अंतिम ओवर का पूरा रोमांच आज की इस वीडियो में पूरी तरह से विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं Arshdeep Singh के इस बेहतरीन गेंदबाजी को आप दस में से कितने नंबर दोगे। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इस मैच में पाकिस्तान की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया, तो वहीं पर भारतीय टीम को पहले बल्लेबाजी करने का न्योता दिया। अब टीम इंडिया की तरफ से सलामी बल्लेबाज के तौर पर रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरे, जहां दोस्तों पहले ही ओवर में रोहित शर्मा के बल्ले से एक करारा चौका देखने को मिला। इसके अलावा दूसरे ओवर में रोहित शर्मा ने खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए दो करारे चौके जड़ दिए। जी हां दोस्तों, रोहित शर्मा काफी आक्रामक बल्लेबाजी करते हुए चौके और छक्के लगाते हुए नजर आ रहे थे, जहां चौथे ओवर में रोहित शर्मा ने एक चौका और एक गगनचुंबी छक्का लगाकर ओवर में कुल सत्रह रन बटोर लिए। इसके अलावा दोस्तों छठे ओवर में सूर्य कुमार यादव ने भी एक के बाद एक दो करारे चौके जड़ दिए, जहां दोस्तों रोहित शर्मा ने इसी ओवर में एक गगनचुंबी छक्का लगाकर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। जहां दोस्तों छह ओवर के पावर प्ले में टीम इंडिया बिना कोई विकेट गंवाए चौसठ रन बना चुकी थी। इन दोनों ही खिलाड़ियों के बीच अच्छी साझेदारी पनप चुकी थी। खासतौर पर रोहित शर्मा काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे। लेकिन दोस्तों आठवें ओवर में टीम इंडिया को पहला बड़ा झटका लगा, जहां दोस्तों सूर्य कुमार यादव मात्र पंद्रह रन बनाकर पवेलियन लौट गए। इसके अलावा दोस्तों अगली ही ओवर में भारतीय टीम को एक और बड़ा झटका लगा, जहां दोस्तों खतरनाक बल्लेबाजी कर रहे रोहित शर्मा भी मात्र बत्तीस गेंदों में इकसठ रनों की धुआंधार पारी खेलकर पवेलियन लौट गए, जहां दस ओवर तक टीम इंडिया दो विकेट के नुकसान पर उनासी रन बना चुकी थी। लेकिन दोस्तों अब ऋषभ पंत ने आती ही चौकी के साथ अपना खाता खोला। दूसरी तरफ दोस्तों दीपक हुडा ने भी एक करारा चौका जड़ दिया। अब दोस्तों चौदहवीं ओवर में ऋषभ पंत के बल्ले से एक गगनचुंबी छक्का देखने को मिला, लेकिन इसी ओवर में ऋषभ पंत भी बीस रन बनाकर पवेलियन लौट गए। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ दीपक हुडा भी काफी आक्रामक बल्लेबाजी कर रहे थे, जहां दोस्तों सोलहवीं ओवर में हार्दिक पांड्या ने खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए एक के बाद एक दो करारे चौके जड़ दिए। इसके अलावा दोस्तों अठारहवें ओवर में दीपक हुडा ने एक के बाद एक दो चौके जड़ दिए और एक गगनचुंबी छक्का लगाकर ओवर में कुल सत्रह रन बटोर लिए। इसके अलावा दोस्तों उन्नीसवें ओवर में हार्दिक पांड्या के बल्ले से भी एक और गगनचुंबी छक्का देखने को मिला। लेकिन बीसवें ओवर में पहले तो दीपक हुडा बाईस रन बनाकर आउट हुए। इसके अलावा दिनेश कार्तिक भी रनआउट का शिकार हुए। लेकिन दोस्तों इसी ओवर में हार्दिक पांड्या ने एक और गगनचुंबी छक्का जड़ा, जहां दोस्तों बीस ओवर के पारी में टीम इंडिया पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ चौसठ रन बना सकी। जहां दोस्तों भारतीय टीम ने जीत के लिए पाकिस्तान के सामने एक सौ पैंसठ रनों का लक्ष्य रखा था। जी हां दोस्तों, लक्ष्य काफी बड़ा था, तो ऐसे में पाकिस्तान को अच्छी शुरुआत की जरूरत थी। जहां दोस्तों पहले ही ओवर में Babar Azam के बल्ले से दो करारे चौके देखने को मिले। इसके अलावा इसी ओवर में मोहम्मद रिजवान ने भी एक करारा चौका जड़ दिया। इसके अलावा दूसरे ओवर में Babar Azam ने खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए एक के बाद एक दो चौके जड़ दिए। लेकिन तीसरे ओवर में अब Avesh Khan ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए कप्तान Babar Azam को उन्नीस रन के व्यक्तिगत स्कोर पर आउट करके पवेलियन भेज दिया। लेकिन दोस्तों इसके अलावा चौथे ओवर में फखर जमान के बल्ले से एक के बाद एक तीन करारे चौके देखने को मिले। जहां छठे ओवर में मोहम्मद रिजवान ने भी एक गगनचुंबी छक्का जड़ दिया। जहां छह ओवर के पावर प्ले में पाकिस्तान की टीम एक विकेट के नुकसान पर अट्ठावन रन बना चुकी थी। अब दोस्तों सातवें ओवर में रविचंद्रन अश्विन ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए टीम इंडिया को बड़ी सफलता दिलाई, जहां दोस्तों मोहम्मद रिजवान तेरह रन बनाकर पवेलियन लौट गए। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ अब फखर जमान शानदार बल्लेबाजी करते हुए चौके जड़ रहे थे। नौवें ओवर में फखर जमान ने एक के बाद एक दो करारे चौके जड़ दिए, लेकिन इसी ओवर में Arshdeep Singh ने शानदार गेंदबाजी करते हुए फखर जमान को पैंतीस रन के व्यक्तिगत स्कोर पर आउट करके पवेलियन भेज दिया। जहां दस ओवर में पाकिस्तान की टीम तीन विकेट के नुकसान पर छियासी रन बना चुकी थी। मैदान पर आसिफ अली और इफ्तिकार अहमद की जोड़ी मौजूद थे। इन दोनों ही खिलाड़ियों ने एक दो रन बटोरने शुरू कर दिए, जहां इन्होंने सूझबूझ भरे बल्लेबाजी करते हुए एक अच्छी साझेदारी बनाई, जहां पंद्रह ओवर में पाकिस्तान की टीम तीन विकेट पर एक सौ सत्रह रन बना चुकी थी। आखिरी की तीस गेंदों में पाकिस्तान को जीत के लिए अड़तालीस रनों की जरूरत थी। इफ्तिकार अहमद और आसिफ अली के बीच अच्छी साझेदारी पनपते हुए नजर आ रही थी, जहां दोस्तों सोलहवें ओवर में इफ्तिकार अहमद ने एक के बाद एक दो करारे चौके जड़ दिए। इसके अलावा दोस्तों सत्रहवें ओवर में Avesh Khan ने तीन रनों का किफायती ओवर फेंका। आखिरी की अठारह गेंदों में पाकिस्तान को जीत के लिए मात्र तीस रनों की जरूरत थी। लेकिन दोस्तों अब अठारहवें ओवर में बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए Arshdeep Singh ने भारतीय टीम को बड़ी सफलता दिलाई, जहां Arshdeep Singh ने इफ्तिकार अहमद को इकतीस रन के व्यक्तिगत स्कोर पर आउट करके पवेलियन भेज दिया। जहां उन्नीसवें ओवर में आसिफ अली ने खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए एक गगनचुंबी छक्का और एक बेहतरीन चौका जड़ा, लेकिन इसी ओवर में Avesh Khan ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए आसिफ अली को इकतालीस रन के व्यक्तिगत स्कोर पर आउट करके पवेलियन भेज दिया और दोस्तों यहीं पर गेम चेंज हुआ। जहां दोस्तों अब आखिरी के छह गेंदों में पाकिस्तान की टीम को जीत के लिए मात्र अठारह रनों की जरूरत थी। जहां दोस्तों स्ट्राइक पर खड़े थे पाकिस्तान के हसन अली और गेंदबाजी करने के लिए आए थे भारतीय टीम की तरफ से Arshdeep Singh, जहां पहली ही गेंद पर Arshdeep Singh ने कोई भी रन नहीं दिया। इसके अलावा दूसरी गेंद पर Arshdeep Singh ने एक रन दिया। वहीं दोस्तों तीसरी गेंद पर Arshdeep Singh ने शानदार गेंदबाजी करते हुए खुशदिल शाह को बिना खाता खोले ही पवेलियन लौटा दिया। यानी कि अब आखिरी के तीन गेंदों में पाकिस्तान की टीम को जीत के लिए सत्रह रनों की जरूरत थी। जहां दोस्तों चौथी गेंद पर मोहम्मद वसीम ने सिर्फ एक रन लिया। इसके अलावा पांचवी गेंद पर हसन अली ने एक गगनचुंबी छक्का तो जड़ा, लेकिन दोस्तों अब पाकिस्तान को आखिरी गेंद पर दस रनों की जरूरत थी जो कि नामुमकिन सा था। ऐसे में दोस्तों आखिरी गेंद पर Arshdeep Singh ने यॉर्कर गेंद डालते हुए हसन अली को आउट कर दिया और इस तरह से Arshdeep Singh के शानदार गेंदबाजी के सामने भारतीय टीम ने वार्म अप मैच में शानदार जीत हासिल की। दोस्तों ऐसे में Arshdeep Singh और Avesh Khan की इस बेहतरीन गेंदबाजी को आप दस में से कितने नंबर दोगे, कमेंट करके उसका जवाब जरूर दे। इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जी हाँ, धन्यवाद।